हेलो फ्रेंड्स, आज के प्लान एक सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग घर के बारे में है, जो 28 बाई 34 स्क्वायर फीट एरिया में बनाया हुआ एक कलरिंग खूबसूरत बिल्डिंग घर है, जिस घर के प्लान में 3 bedroom, हॉल रूम, किचन और एक स्टोर रूम भी है। घर के फ्रंट साइड में डिजाइनिंग रूप के साथ घर के बारांदा दिया हुआ है और राइट साइड में एक छोटा सा गार्डन भी बनाया गया है। दोस्तों, आज हम लोग इस बिल्डिंग घर के ड्राइंग, foundation और super structure के बारे में डिस्कस करेंगे और इस बिल्डिंग घर के बारे में डिटेल्स में जानने के लिए देखते रहिए danku's plan। दोस्तों, घर के ड्राइंग में 3 bedroom है और इस बेडरूम को आप लोग घर के हॉल रूम बना सकते हैं। ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के लिए डाइनिंग रूम के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। घर के इस जगह पर घर के किचन रूम दिया गया है और स्टोर रूम के लिए भी जगह रखा गया है, जहां पर आप लोग घर के कुछ सामान स्टोर कर सकते हैं। और घर के 3 बाथरूम है। सभी बाथरूमों में टॉयलेट रूम अटैच किया हुआ है। यहाँ पर घर के इस बेडरूम के लिए एक बाथरूम दिया हुआ है और बगल के रूम में और एक बाथरूम है जो इस बेडरूम के लिए बनाया गया है। और इस जगह पर घर के कॉमन बाथरूम है जो सभी रूमों के लिए कॉमन है, जो घर के स्टेयरकेस का लैंडिंग का नीचे बनाया गया है। और ये रूम घर के स्टेयरकेस के लिए है, जहां से होते हुए आप लोग घर के ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर जा सकते हैं। घर के फ्रंट साइड में 10 बाई 14 स्क्वायर फीट साइज का एक बरामदा है, जहां पर बैठने के लिए आप लोग चेयर टेबल सेट कर सकते हैं। और बरामदा के राइट साइड में गार्डन के लिए एक मीडियम साइज का जगह रखा गया है, जिसके साइज है 13 बाई 9 स्क्वायर फीट, जहां पर आप लोग फ्लावर्स और कुछ हर्बल प्लांट लगा सकते हैं। और घर के सभी रूमों के मेजरमेंट इस प्लान में दिया हुआ है। दोस्तों, घर के foundation में 15 column है, जहां पर 13 column स्क्वायर शेप में और फ्रंट साइड के 2 column राउंड शेप में दिया गया है। स्क्वायर शेप में कुलमों के साइज 10 इंच बाई 10 इंच दे सकते हैं, जहां पर 16 mm का 4 सरिया डाल सकते हैं और राउंड शेप का 2 कुलमों के साइज 5 इंच डायामीटर का दे सकते हैं, जिसके लिए भी 16 mm का 4 सरिया यूज कर सकते हैं। और सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग घर के कुलमों के footing के लिए अर्थवर्क का मिनिमम लेंथ 3 फीट 6 इंच दे सकते हैं, जहां पर क्यूब साइज में अर्थवर्क करना चाहिए। दोस्तों, घर के ग्राउंड लेवल का ऊपर 13 column है, जो स्क्वायर शेप में बनाया गया है और घर के फ्रंट साइड में बारांदा के लिए राउंड शेप में 2 column दिया गया है। घर के प्लिंथ हाइट है 3 फीट और प्लिंथ वॉल ब्रिक से बनाया गया है, जिसके थिकनेस 10 इंच दे सकते हैं। और घर के रूमों के लिए brick wall का थिकनेस भी 10 इंच देनी चाहिए।
ग्राउंड फ्लोर के प्लेन में घर के टेन डोर्स है, जहां सेवन डोर्स रूमों के लिए और थ्री डोर्स बाथरूम के लिए दिया गया है। और घर के फ़र्स्ट फ्लोर में वन डोर है। घर के सभी डोर रेड कलर में दिया हुआ है। और घर के फ़र्स्ट फ्लोर में सेवन विंडोज़ भी है, जो ग्रीन कलर में ग्लास से डिज़ाइन किया हुआ बहुत ही सिंपल विंडोज़ है। सभी विंडोज़ के साइज़ है four feet by three feet eight inch और घर के फ़र्स्ट फ्लोर में टू विंडोज़ दिया गया है। घर के सभी विंडोज़ के ऊपर सज्जा डिज़ाइन किया गया है, जो विंडोज़ को धूप और बारिश से बचाता है। और यहाँ पर आप लोग जो स्क्वायर शेप में हॉल देख रहे हैं, वो घर के बाथरूमों के गेस्ट बाहर निकलने के लिए दिया गया है। और ग्राउंड फ्लोर से फ़र्स्ट फ्लोर जाने के लिए एक स्टेयरकेस दिया हुआ है, जिसके ट्रेड्स 8 इंच और राइजर 6 इंच दे सकते हैं। घर के बरामदा के फ्रंट साइड में स्टेयर्स भी दिया हुआ है, जो 14 बाई 6 स्क्वायर फीट एरिया पर बनाया गया है और जहां से हम लोग घर के रूमों के अंदर जा सकते हैं। बरामदा के दो साइड में रेलिंग से भी डिज़ाइन किया गया है और बरामदा के राइट साइड में एक मीडियम साइज़ का गार्डन है, जहां हम लोग घर के खूबसूरती के लिए फ्लावर्स लगा सकते हैं। फ़र्स्ट फ्लोर में घर के रूप आरसीसी से डिज़ाइन किया गया है, जहां पर आप लोग 10 mm का मेन बार और 8 mm का डिस्ट्रीब्यूशन बार यूज़ कर सकते हैं। और बारांदा के रूपिंग के लिए आप लोग टीन शीट लगा सकते हैं। घर के पेरापेट वॉल के हाइट है थ्री फीट सिक्स इंच और पेरापेट वॉल के फ्रंट साइड में स्टील का रोड से डिज़ाइन किया गया है।